नमस्कार, न्यूज़क्लिक में आपका स्वागत है। साहित्य किस तरह से समाज के आगे मशाल लेकर चलता है, समाज के बारे में बात करता है, एक नया रुख दिखाता है, इसको लेके अनेक रचनाएं हमारे बीच में हुई हैं। आज न्यूज़क्लिक की इस खास पेशकश में दो रचनाकार एक किताब पर बात करेंगे। यह किताब बहुत खास है जो 2019 में आई, I have become the tide. इसकी लेखिका हमारे साथ हैं गीता हरिहरन, जो उपन्यासकार हैं, जो गद्यकार हैं, और इस किताब के ज़रिए उन्होंने जो वितान रचा है, जिस तरह से भारतीय समाज में अलग-अलग परतों में जीवन चलता है, राजनीति चलती है, जाति, जेंडर, अलग-अलग मुद्दे उनको समेटा है। कभी वो गद्यात्मक हुई हैं, कभी कवि रूप उन्होंने धरा है। इस तमाम चीज़ों पर बात करने के लिए आज हमारे बीच मौजूद हैं वरिष्ठ कवि, राजनीतिक विश्लेषक अजय सिंह। वह बात करेंगे गीता हरिहरन से। बात अंग्रेजी हिंदी दोनों में होगी और उसके ज़रिए हम जानने की कोशिश करेंगे कि एक रचनाकार इस दौर में अपनी रचना के ज़रिए किस तरह से समाज से और राजनीतिक व्यवस्था से रूबरू होता है।
गीता, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा इस उपन्यास की पृष्ठभूमि में, क्योंकि इस पर थोड़ा सा मैंने लिखा भी है, कि इस उपन्यास को लिखते समय वो कौन से आइडियाज़ थे आपके दिमाग में, कौन सा विचार बिंदु था जिसने आपको इस उपन्यास को लिखने के लिए प्रेरित किया। जैसे मैंने अपने उस टिप्पणी में लिखा है कि रोहित वेमुला की जो सांस्थानिक इंस्टीट्यूशनल जो हत्या हुई, उस हत्या ने इस उपन्यास के लिखने के पीछे उत्प्रेरक या कैटलिस्ट की भूमिका अदा की। आप बेहतर तरीके से बताएंगी कि इस उपन्यास को लिखते समय आपने क्या सोचा और क्यों यह उपन्यास आपने लिखा।
अच्छा, मैं कोशिश करूँगी थोड़ा सा हिंदी बोलने के लिए, but really it's easier for me to speak in English. शुरुआत में मैंने एक्चुअली uh, जाति का uh, सवाल uh, देखने को कोशिश किया। So the big question is, how did we get to this point? जैसे आप बोलते हैं कि रोहिला रोहित वेमुला का इंस्टीट्यूशनल मर्डर हुआ।
So what was the past? Because to understand where we are today, we have to understand the past, the division then. So I decided I had to go back in time, even as much as a thousand years, and look at, imagine what caste might have been like. और वो जो medieval movements था, भक्ति movements जैसे, which were important because even though they dissolved, even though you could call it uh, failed action, uh, it is part of the history of uh, the marginalized today. It is part of Dalit history that um, there was this fight uh, for equality. There were movements for equality in different parts of India. So I had in mind the um, uh, uh, Basava uh, uh, group uh, because um, uh, from a very young age I'd read those vachanas, heard them in Kannada, but uh, I can't read Kannada, but I had read them in uh, translation. So what happens then when uh, Dalit fights for equality and becomes part of a movement? And also the question of alliance between movements. वो जो movement uh, ninth, twelfth century में Bhakti movements, it wasn't just caste, it was also gender, it was also class. So you had a very interesting alliance of people. There were even Brahmins like Basava who said, I won't wear the uh, sacred thread, and became part of the movement. So from there to today, where we have a constitution saying that all of us are equal, that caste discrimination is not allowed, but still what happens? So these children can go to uh, medical school, they have reservation, but do they have social equality?
इस उपन्यास में आपने करीब 900 साल या 1000 साल की यात्रा की है, ग्यारहवीं बारहवीं शताब्दी से लेकर और इक्कीसवीं शताब्दी तक। तो मैं थोड़ा सा यह जानना चाहता हूँ कि ये जो इसका जो जिस तरीके से जो आपने इसका जो स्टाइल या शिल्प रचा, तो कैसे आपने इसको विजुअलाइज किया कि आप 900 साल 1000 साल की कहानी को आप तीन अलग-अलग कहानी में, उसमें तीन कहानियाँ चलती हैं, हाँ? एक तो चिक्का या चिकैया, महादेवी उनकी हैं, और फिर आते हैं वो सत्या, रवि, ये आते हैं, और फिर पी एस कृष्णा आते हैं इस तरीके से। तो आपने एक उस दौर से लेकर के आपने यह बताने की कोशिश की है कि जो ये जो एक हिंदू वर्ण व्यवस्था या जाति व्यवस्था है, इसकी जड़ें तो बहुत पुरानी हैं ही और वो लगातार चली आ रही हैं और आज भी वो जारी हैं, जो आपने उस उपन्यास में बताया। तो ये जो 900 सालों का कैसे आपने इसको, मतलब how did you manage to accommodate and write all these things in a novel, in a single novel? तो उसमें आपको क्या कठिनाई या क्या जटिलता आपको महसूस हुई पूरा इसको करने में कि उपन्यास भी रहे, 900 सालों का एक प्रकार से एक लिटरेरी हिस्ट्री भी आ जाए, फिक्शन भी रहे, पोइट्री भी रहे, और जो तमाम जो स्ट्रगल चल रहे हैं, यानी आपने बताया है कि उस समय भी स्ट्रगल थे और आज भी स्ट्रगल है, तो इसको आपने 900 सालों का पूरा ये जो आपने जो लिखा, तो एज ए राइटर आपने इसको कैसे संभाला, आपने कैसे इसको मैनेज किया, इस पर थोड़ा सा आप हमको बताएं, क्योंकि देखने में इस उपन्यास की जो संरचना है, स्ट्रक्चर है, थोड़ा सा जटिल, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स लगता है, लेकिन पढ़ते समय पाठक को कहीं कोई उलझन या दिक्कत नहीं होती, वो पढ़ता चला जाता है। लेकिन बेटा एज ए राइटर आपको तो बहुत दिक्कत हुई होगी इस तरीके से इसको करने में, पूरा 900 साल का। तो आपने कैसे इसको किया, किस चीज़ ने आपको प्रेरित किया, कहाँ से आपको इंस्पिरेशन मिला कि आप इस तरीके से आप इसको एक रीडेबल मैटर के तौर पर, रीडेबल नॉवेल के तौर पर, क्योंकि वो वो कहीं एक प्रकार से सोशियोलॉजिकल टेक्स्ट न बन जाए, बल्कि it must be novel, a fiction, a creation of imagination, और इसके साथ साथ वो जो एक रियल सिनेरियो है वो भी रहे। तो ये पूरा आ, मुझे बड़ा इसने थोड़ा सा आकर्षित किया कि जो 900 साल का आपने पूरा आप ले आई हैं और तीन कहानियाँ, और तीनों कहानियाँ एक दूसरे से गूंथी हुई, तो एज ए राइटर आपने इसको कैसे मैनेज किया, ये थोड़ा सा हमको बताएं।
बहुत बहुत अच्छा सवाल है और कॉम्प्लेक्स सवाल है। एक्चुअली पहले तो सब राइटर्स के लिए language, how do we use language, तो मेरे कोशिश हमारे है कि हमेशा keep the language as simple as possible. Um, I don't know how you say transparent in Hindi, but हाँ, एग्जैक्टली.
लैंग्वेज है, बहुत बहुत बहुत।
एंड uh, ये uh, क्योंकि I am a novelist not a poet, मगर वो एक चैलेंज था कि uh, कविता कैसे लिखो, नॉट सिर्फ कविता मगर वो पहले की कविता, एक
एक हजार साल
धोबी, हाँ एक धोबी <laughs> ट्वेल्थ सेंचुरी में
हाँ
कन्नड़ा या मराठी में कैसे लिखेगा, वो अंग्रेज़ी में लिखो।
हाँ।
That was a big challenge. तो एक्चुअली मेरे मॉडल था uh, वो जो कन्नड़ा वचना है, क्योंकि वचना के अर्थ ही है what is said, जो बोलते जाते हैं। So it was poetry of the people.
नहीं, जैसे आप तो तमिल हैं लेकिन कन्नड़ आप जानती हैं।
हाँ, कन्नड़ कन्नड़ तो मेरे हिंदी जैसे है, but this is the beauty of India.
अच्छा
I am actually from Palakkad, so we speak at home, we speak a mixture of Tamil and Malayalam.
अच्छा।
हाँ, ऐसे ही होते हैं। तो मेरे इसमें कोई शुद्ध कुछ नहीं है।
हाँ, लाइक इंडिया जो एक उस तरीके से एक आप प्योर आप उस रूप में कह नहीं सकते।
<laughs> तो, हाँ हाँ, एब्सोल्युटली।
ठीक।
तो मुझे शुद्ध भाषा नहीं पता है, so which is why of course it's a loss to write in English, but that was a challenge कि how do I write that. और ये तीनों बच्चे के कविताएँ थोड़ा सा रॉ होता है, they are just children, they are looking to the future, so I had to write that kind of poetry. मगर मेरे एक स्ट्रैटेजी था कि I am not a historian, I am not a Dalit, I don't write in Kannada और Marathi, which which were the languages I had in mind. तो प्रोफेसर कृष्णा हमारे एक ब्रिज तरह होता है कि वो वो दुनिया तो मुझे पता है, तो वो एक था, वहाँ से देखो और वो कहानी बढ़ा सकते हैं कि he finds a manuscript, he is also, आजकल डिसेंट ये शब्द बहुत सुनते हैं, उसके डिसेंट क्या है?
हम्म हम्म
Simply to do his job as a scholar. तो स्कॉलर है तो प्रोफेसर है तो सच तो ढूंढना ही है, सच बोलना ही है। So if he finds a manuscript he has to say कि this casteless sant was actually Dalit. So उसका काम ही वो है। So I could use him as a bridge to connect both the um, Dalit experience, imagined Dalit experience uh, 900 years back, and the Dalit experience we all know today from the news. And not as something I have experienced, magar solidarity ke taraf se. And that is finally what a writer does. You are in solidarity with the people you are writing about. You're in solidarity with the worldview you're pushing. So, but there were many difficulties to make it as simple as possible and link it all. Mm.
तो लेकिन ये आपने जैसे 900 साल का वो एक, मैं मैं उसको उसको थोड़ा सा जानना चाह रहा हूँ कि टेस्ट के तौर पर 900 साल का जो आपने पूरा जो लिखा, तो इसको कैसे आपने मैनेज किया कि वह समाजशास्त्र न बने, वह राजनीति शास्त्र न बने, वह उपन्यास हो, लेकिन वह उपन्यास बारहवीं शताब्दी के यथार्थ को भी प्रतिबिंबित करे और इक्कीसवीं शताब्दी के यथार्थ को भी प्रतिबिंबित करे, और उनके बीच में आपने प्रोफेसर कृष्णा के माध्यम से एक ब्रिज वो किया है। तो मैं थोड़ा सा यह जानना चाह रहा हूँ, यानी इस उपन्यास को पढ़ते समय ये आया कि ये आपने ये कौन सा कौशल, कौन सा आर्ट, कौन सी तकनीक आपने इस्तेमाल की कि इस तरीके से 900 साल को तीन कहानियों में एक साथ पिरोते हुए आप इस उपन्यास को एक कंटेम्प्रेरी इंडियन रियलिटी को रिफ्लेक्ट करने वाला उपन्यास आपने बनाया। तो यानी एज ए राइटर और एक जिसे कहा जाए कि एक शिल्प जो आप लिखते हैं, तो उसको कैसे आपने साधा कि इस तरीके से वो वहाँ से लेकर के आज तक चले, इसमें आपको क्या कठिनाई महसूस हुई, क्या चुनौती आई और कैसे आपने इस पर जीत हासिल की, ये थोड़ा सा हमको बताइए।
एक्चुअली हमारे ट्रेडिशन में देखिए, सब सब भाषाओं में जो हम भक्ति पोइट्री बोलते हैं, बहुत एग्जाम्पल्स है जो उसके आवाज़ कंटेम्प्रेरी सुनता है। जैसे आप अगर बसवा के वचनास देखेंगे, अगर बसवा आज रहते हैं so he would be booked I think under UAPA हो जाएगा, because he says you know क्या है, gods gods, there are so many gods, there is no place for a foot. Mm? He is very sharp in his criticism. Um, similarly, some of the, uh, the women poets are very, very critical of um, uh, inequality between men and women. They're very critical of contemporary society. Or the sad thing is, what they were criticizing has not gone yet. We're talking about, oh, India being in the 21st century, being a global, uh, you know, sitting at the high table uh, in the UN and all that kind of thing. But the point is that those same divisions, those same exclusions, whether it is um, caste, whether it is gender, they continue to exist. So That in a way um, helped me because those uh, poems as are inspiration to us. They still mean something to us because what they're criticizing still exists. So that made a natural connection. And how did it happen? Actually, to be honest, that Chikkayya section from 900 ba- years back, for me that was, I think, inspiration. Sirf, I was sitting at a friend's house with a very beautiful surroundings, garden mein dekhe, in a way nature inspired me, just as it must have inspired them. You know, I think, I, I can't explain, but uh, wo tha. In fact, the bigger problem was to write about the present. ये एक्चुअली मुझे प्रोफेसर के ज़िंदगी लिखना, जो कलबुर्गी के साथ थोड़ा सा कनेक्शन है, मगर ये इट्स नॉट अबाउट कलबुर्गी, बट
हाँ, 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 वो हाँ। हाँ, हाँ, वो, वो हमने भी लिखा है कि ये रोहित वेमुला की ये कहानी नहीं है, ये वो उसमें है, बट लेकिन वो एक उपन्यासकार का अपना खुद का गढ़ा हुआ चरित्र है, उस तौर पर है।
हाँ, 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 बिल्कुल, बिल्कुल, हाँ, हाँ,
तो उसी तरीके से कृष्णा भी है, वो तो लगता है, लेकिन बट वो हंड्रेड परसेंट उसी तरीके से नहीं है, वो आपने उनको डिफरेंट वे में आपने उनको रखा है।
बिल्कुल, हाँ,
जाहिर है कि वहाँ से आपको, आपको प्रेरणा या जो कुछ भी है, जो आपको पेन या जो तकलीफ हुई वो आपको मिली।
हम्म, बिल्कुल, बिल्कुल। बट uh, वो उस स्ट्रैंड uh, लिखने में मुश्किल क्या था कि I was writing it in a time where I was afraid. I think that is the biggest comment that writers have to admit today, that we are afraid. But the important thing is to say you're afraid, why you're afraid, face that fear and write it anyway.
यानी अपने डर के बारे में लिखिए।
हाँ, क्योंकि uh, समय तो ऐसे है कि दैट हिंदू ग्रुप, एक्चुअली मैं <laughs> दो तीन हफ्ते इंटरनेट में जो नाम नहीं है मैं इस्तेमाल करूँ, uh, because almost all the Swamis' names were taken, all the groups were.
हाँ,
So uh, एक डर तो है आजकल, and that is an important comment for us to acknowledge and say, yes, I'm afraid, but I will write despite that fear.
हाँ, हाँ,
And uh, that is what's happening to writers, journalists, सबको यही हो रहा है.
हाँ,
तो that was the hardest part for me.
हाँ, ये हो गया।
Mm, mm.
तो ये जो आपका जो ये उपन्यास है, जो डर का पूरा माहौल जो बना हुआ है, खासतौर पर 2014 के बाद से, मोदी के आने के बाद से, और जहां आप कोई भी विरोध की आवाज़ जेल का रास्ता दिखा देती है, तो उसमें आपका जो यह उपन्यास है वो उस डर को एक्नॉलेज करता हुआ डर के खिलाफ आवाज़ उठाता है। और इस उपन्यास में भी है वो डर जगह जगह आया है, वो वो बारहवीं शताब्दी से लेकर के अब तक भी पूरा वो। और आपका जो एक आपने जो इसमें आनंद ग्राम जो यूटोपिया आपने जो रचा है वो मुझे बहुत एक फैसिनेटिंग लगा उस तौर पर कि वो एक जो एक प्रिमिटिव कम्युनिस्ट सोसाइटी एक ज़माने में जिसे मार्क्स और एंगल्स ने कहा है, तो वो उसको एक रिजेंबल करता है कि जहाँ जो स्टेट है वो गायब हो गया है और स्टेट जो तमाम जो बाउंड्रीज और डिवीजन जो क्रिएट करता है वो ख़त्म हो गया है। तो आनंद ग्राम एक आपने किया है और जिस उस आनंद ग्राम को नष्ट करने के लिए, स्मैश करने के लिए जितनी भी रिएक्शनरी ताकतें हैं उस दौर में भी वो हमला बोल देती हैं और आज भी यही हो रहा है इस तरीके से। तो उसके ज़रिए आपने एक आवाज़ तो उठाई है इसमें और ये मुझे बहुत पावरफुल लगा कि इस उपन्यास के माध्यम से जो एक हिंदुत्व फासीवाद की जो विचारधारा चल रही है उसका आपने एक काउंटर नैरेटिव आपने तैयार किया है। और ख़ास करके जो हिंदुत्व विरोधी दलित आख्यान है, यानी जो दलित नैरेटिव है एंटी हिंदुत्व, वो इसमें एक बहुत एक फोर्सफुल तरीके से आया है। मैं ये जानना चाहूँगा कि आपके इस उपन्यास के आने के बाद से जो इसकी क्या प्रतिक्रिया किस रूप में रही, कुछ आपको भी प्रतिक्रियाएं मिली इस उपन्यास के बाद और कैसा रिस्पॉन्स रहा इस उपन्यास को लेकर के आपके लिए?
एक्चुअली यहाँ दो सवाल है। एक है कि um, हिंदुत्ववादी के बारे में। So I want to say that this is of course looking at Hindutva and how that has uh, made it impossible for people to dissent in the sense of doing their work. Writers write, professors teach, scholars research, journalists investigate. तो एक है, but our problems did not begin with Hindu, Hindutva. So I think we need to also tie up these new forms of crushing dissent, new forms of casteism, new forms of uh, excluding women, Adivasis, Muslims, with our old divisions, जो पुराना fault lines थे.
Caste. That is the oldest. Then the Dalit narrative, I feel it's very important that I say that I come from a privileged background. Um, but I think that a writer's job is goes beyond the self. It's to express solidarity through the imagination, through the imagined narrative, and not appropriate that experience, because these days एक reaction वो भी है कि are you appropriating the experience? And the novel is self-conscious about that because it, we live in these times. So I am not either saying this is the history or this is the prescription. I am merely saying that this has continued for too long and it's there in new forms today, and you're not even allowed to talk about it. So same way, can a writer write about India today, closing your eyes to caste? It doesn't matter where you're from. That is your job, to express solidarity, ask questions, और अंत में to suggest that the only way forward is coalition. Where is movements to come together? Because I feel very strongly कि we have to look at the problem, मगर एक hope भी होना चाहिए. इसलिए that young girl is called Asha.
हाँ, आशा नाम भी आपने आशा रखा है।
तो हाँ, तो आशा है कि सत्या uh, हमें <laughs> we'll get to see Satya at the end.
हाँ, सत्या भी है। हाँ, रवि भी है।
हाँ, रवि भी है, in the light of the sun. So that is what. Uh, the reactions, of course there was a pandemic after the uh, book came out, but uh, the reactions have been mainly good. Uh, अनुवाद हो रहे हैं, हिंद, uh, मराठी में, uh, कन्नड़ा में, मलयालम में हो गया।
ये इस उपन्यास का अनुवाद हो गया है, मराठी में हो गया।
uh, हाँ, मलयालम में हो गया, मराठी में, हिंद, कन्नड़ा और तमिल में हो रहा है।
अच्छा।
आ, हिंदी वालों के लिए इंतज़ार कर रही हूँ।
<laughs> तो मैं अ, ये एक उम्मीद करूंगा कि अ, इस साल या अगले साल इस उपन्यास का हिंदी अनुवाद भी अ, आएगा और लोग अ, आपकी जो अ, काबिलियत है, आपकी जो विशेषता है और एज ए नॉवलिस्ट, क्योंकि एज ए नॉवलिस्ट आपका नाम तो मैंने बहुत शुरू से सुन रखा था, लेकिन अ, आपकी पहली किताब यही है जो मैंने पढ़ी, और वो भी अ, भाषा के पास ये किताब थी, आपने दे रखी थी, तो मैंने किताब पढ़ी वो, और किताब वाकई बहुत एक फैसिनेटिंग है और बहुत एक, ये इस किताब को पढ़ करके मुझे लगा कि बहुत सारी चीज़ों पर कुछ ज़्यादा ही हो हल्ला मचता है, लेकिन इस किताब के बारे में जो जिस तरीके से गंभीर चर्चा होनी चाहिए वो भी ड्यू है।
अच्छा। तो मैं एक कविता पढ़ती हूँ ये उपन्यास से।
Where is that land where water flows free? Tell me, tell me, where is my land where water flows free? That land is here and there, it's everywhere in me. In me, the land where water flows free.